देखिए एक और क्वेश्चन है जिसके साथ फाइव क्वेश्चन रिलेटेड हैं। अगर पैसेज को अच्छे से रीड करेंगे और सही डायग्राम अरेंज करेंगे तो आपका ये क्वेश्चन एकदम सही होगा। तो पेशेंस के साथ आप थोड़ा सा पैसेज को रीड करिए और क्वेश्चन करिए। देखते हैं, six flat on a floor in two row facing north and south. ठीक है, ये सिक्स फ्लैट है और फेसिंग है नॉर्थ एंड साउथ। ये फेसिंग कहलाती है नॉर्थ, ये फेसिंग कहलाती है south. Six flat on a floor in two rows facing north and south and allotted P Q R S T and U. ठीक है, Q get north facing, north not facing flat and not to X. ठीक है, Q जो है Q get north facing flat and not next to S, तो इसका मतलब S यहां हो सकता है। S and U diagonally opposite, तो S और U diagonally opposite, तो U आ गया। R next to U, R next to U and get south facing flat, T get are north facing, तो T यहां आ गया, तो हो गया। ये तो क्वेश्चन काफी इजी हो गया। अब इसमें P बचा है तो P यहां आ गया। अब देखिए कई बार इतने सिंपल होते हैं, हम लोगों को लगता है कि पैसेज वाले क्वेश्चन टाइम लेते हैं, कभी-कभी सिंपल्स भी होते हैं, कभी-कभी टाइम कंज्यूमिंग होते हैं, डिपेंड ऑन क्वेश्चन। अब अगर इसके क्वेश्चंस को देखें तो देखिए क्या-क्या क्वेश्चन दिया। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन दिया है which of the following combination. अब इसके क्वेश्चंस को पढ़ते हैं ध्यान से और एक एक क्वेश्चन के आंसर देते हैं। Which of the following combination get south facing, Q T S, Q T S E, ये हो गया। Whose flat between Q and S, Q और S के बीच में कौन है, T। If the flat of T and P, T and P are interchange, T and P interchange मतलब यहां पर P ला दो, यहां पर T ला दो, ठीक है, सर्कल बना के लिख दो। If the flat T and P are interchange whose will be next to U, तो U के नेक्स्ट में कौन होगा, तो U के नेक्स्ट पे T और P के इंटरचेंज से फर्क ही नहीं पड़ता, पहले भी R था और बाद में भी R ही रहेगा। The flat of which of the other pair then S U diagonally, S U diagonally है तो PQ भी डायगोनली है, राइट। फिर बोला है to arrive the fifth question, to arrive the answer to the question related to this puzzle, which of the following statement can be dispensed with, मतलब किस स्टेटमेंट को छोड़ दें तो भी आप आंसर दे पाए। तो आपने एक बात समझी कि डायग्राम बनाने में सारे स्टेटमेंट लगे, इसलिए कोई भी स्टेटमेंट को नहीं छोड़ सकते। तो correct answer is none of these.